Hello everyone, welcome back to our channel Believe Learning. आज हम लोग शुरू करने वाले हैं Microeconomics में जो चैप्टर चल रहा था कंज्यूमर्स इक्विलिब्रियम एंड डिमांड, उसके पार्ट फाइव के ऊपर हम बात करेंगे। हम लोगों ने इससे पहले के लेक्चर्स में कंप्लीट कर रखा है कि डिमांड क्या होते हैं और उसके डिटर्मिनेंट्स क्या होते हैं, और आज के इस लेक्चर में हम इसी से रिलेटेड कुछ और टॉपिक्स के ऊपर डिस्कशन करेंगे। तो चलिए बिना टाइम वेस्ट करते शुरू करते हैं अपना आज का ये लेक्चर। हम लोग ने हमारे लास्ट लेक्चर में पढ़ रखा था what are the types of goods, but हमने सिर्फ दो ही गुड्स के बारे में पढ़ा था, इसके और नहीं जाने थे। सो आज हम इसको कवर करेंगे। तो देखिए हमारे पास गुड्स के दो टाइप्स होते हैं, दो नहीं चार टाइप्स होते हैं। पहला टाइप होता है सब्सटीट्यूट। हमने इसके बारे में आपको बताया भी था। सब्सटीट्यूट का मतलब समझ लीजिए, फिल्म से इसको हमने एक डिनोट किया था, आ, बोल सकते हैं इसे आप जैसे वॉर फिल्म, ठीक है, जिसमें कंपटीटर्स होते हैं, ठीक है, और कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स को हमने डिनोट किया था एक फिल्म के साथ, हम साथ साथ हैं। सब्सटीट्यूट, सब्सटीट्यूट का जो मतलब होता है उसका मतलब क्या है? सब्सटीट्यूट कहता है कि यहाँ पे कंपटीशन चलेगा, यानी कि जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं कोका कोला को, क्या देख सकते हैं, ये है कोका कोला, ये भी क्या है, एक सॉफ्ट ड्रिंक है, ठीक है, सॉफ्ट ड्रिंक। और यहाँ पे पेप्सी, ये भी क्या है, एक सॉफ्ट ड्रिंक है। It means, इसका मतलब क्या बता रहा है, इसका मतलब बता रहा है यानी कि इनके बीच में कंपटीशन चल रहा है। आप देखेंगे कि लोग कभी कोका कोला पीते हैं तो कभी पेप्सी पीते हैं, कुछ को कोका कोला पसंद होता है तो कुछ को पेप्सी पसंद होता है, राइट। तो ये क्या है, सब्सटीट्यूट्स हो गए। अगर मान लीजिए कोका कोला, जो कोका कोला है, जैसे आ, कोक है, कोक की प्राइस मान लेते हैं टेन रुपीज़ है, ठीक है, और जो पेप्सी है, ठीक है, पेप्सी की प्राइस मान लेते हैं पंद्रह है, तो लोग ज़्यादा किसे पसंद करेंगे, ज़्यादा लेना वो कोका कोला को पसंद करेंगे, ठीक है। यानी कि एक सेंस में अगर हम बात करें, हमारी जो कोका कोला है, कोका कोला की जो प्राइस है वो क्या कर जाएगी, इंक्रीज़ कर जाएगी, वो डिमांड इंक्रीज़ कर जाएगी और पेप्सी की डिमांड डिक्रीज़ कर जाएगी। ज़्यादातर लोग क्या करेंगे, कोका कोला पर जंप करे जाएँगे। लेकिन अब इसकी प्राइस अभी भी टेन रख दें और इसकी पेप्सी की प्राइस कितनी कर दें हम, टेन कर दें, ठीक है। तो अब क्या होगा, यानी कि प्राइस कम हुई तो अब कोका कोला जो लोग खरीद रहे थे अब वो पेप्सी भी परचेज़ कर सकते हैं, तो अब पेप्सी की प्राइस इंक्रीज़ कर जाएगी, ठीक है। और इसकी वजह से चेंजेस किसके में आए हैं? पेप्सी में आए हैं, लेकिन भले चेंजेस पेप्सी में आए हैं लेकिन जो डिमांड है वो डिक्रीज़ करेगी किसकी? कोक की, क्योंकि प्राइस भाई अब क्या हो गई, ऐसे लोग परचेज नहीं कर पा रहे थे, पंद्रह की महँगी पड़ रही थी, ऐसे ले नहीं पा रहे थे। अब जब वो बराबर सेम प्राइस की हो गई है तो अब यहाँ के कंज्यूमर्स चले जाएँगे पेप्सी पर, ठीक है, जिन्हें पेप्सी पसंद है, जेन्युइनली वो पसंद करते थे लेकिन वो नहीं ले पा रहे थे, उसकी जगह पे कोक पी रहे थे, तो अब वो जंप कर जाएँगे पेप्सी के ऊपर आराम से, क्योंकि अब प्राइस उनके अकॉर्डिंग आ गया है। I hope आप ये टॉपिक समझ गए होंगे कि सब्सटीट्यूट्स ऑफ गुड्स क्या होते हैं। जैसे कि यहाँ पे एक और एग्जाम्पल है मैकडोनल्ड्स, ठीक है, और एक है बर्गर किंग। अब हमें खाना है बर्गर, लेकिन हम मैकडोनल्ड्स अफोर्ड नहीं कर पा रहे हैं, तो इसलिए हम कहाँ जंप कर गए, हम जंप कर गए बर्गर किंग पर, ठीक है। मैकडोनल्ड्स पे भी बर्गर मिलता है, बर्गर किंग पे भी बर्गर ही मिलता है, ठीक है, लेकिन मैकडोनल्ड्स का हम मान लीजिए अफोर्ड नहीं कर पा रहे, नहीं ले पा रहे, तो उसकी जगह उसका सब्सटीट्यूट हमने ले लिया, हम बर्गर चले जा रहे हैं, बर्गर किंग पे जाके खा लेंगे। मैकडोनल्ड्स पे जहाँ पे प्राइस सेवेंटी मान लो, तो वहीं पे इसकी प्राइस सिक्सटी है, तो लोग इससे ज़्यादा पसंद करेंगे। I hope ये टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा। सब्सटीट्यूट गुड्स क्या होते हैं? सब्सटीट्यूट गुड्स वो होते हैं जिसमें एक चीज़ का सब्सटीट्यूट मिल जाता है। अब जैसे हम बात करें चाय, हम कहते नहीं आप चाय लेंगे या कॉफ़ी लेंगे, किसी को चाय पसंद है तो किसी को कॉफ़ी पसंद है, ठीक है। हम कहते हैं कि आप मीठे में क्या लेंगे, खीर लेंगे कि या रबड़ी लेंगे, ये they are the substitutes, ठीक है। I hope ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी। Next, complementary goods. Complementary goods मतलब हम साथ साथ हैं, हम साथ साथ हैं। जैसे कि एग्जाम्पल ले लें, यहाँ पे आप सबसे बड़ा एग्जाम्पल देख रहे हैं पेट्रोल और कार, ठीक है। अगर पेट्रोल है तभी कार चल सकती है, अगर कार है तभी पेट्रोल का यूज़ होगा। ऐसा नहीं है बाकी चीज़ों में नहीं होता है, बाकी जनरेटर वगैरह उन सब में यूज़ होता है, लेकिन फिर भी मेन जो पेट्रोल का यूज़ होता है वो कहाँ यूज़ होता है, कार्स में ना। अगर मान लीजिए पेट्रोल क्या है आपका, पेट्रोल, पेट्रोल की प्राइजेस, पेट्रोल की जो प्राइस है वो क्या कर गई है, पेट्रोल की जो प्राइस है वो क्या कर गई है, इंक्रीज़ कर गई है, ठीक है। और जो कार है उसकी प्राइस कांस्टेंट है, ठीक है। पेट्रोल की प्राइस इंक्रीज़ कर गई तो कार की भी, कार की प्राइस क्या होगी, डिक्रीज़ कर जाएगी। प्राइस क्या, डिमांड, प्राइस छोड़ दो, यहाँ पे डिमांड लेके चलो, ठीक है। पेट्रोल वो कार की जो डिमांड है वो क्या कर जाएगी, डिक्रीज़ कर जाएगी। भाई डिक्रीज़ क्यों कर रही है, ठीक, डिक्रीज़ क्यों करेगी? अब एक बात बताइए, पेट्रोल के इतने दाम ज़्यादा हैं तो लोग कार का यूज़ करना थोड़ा कम कर देंगे। अब एक बात बताइए, जब अभी पेट्रोल के प्राइसेस इतने ज़्यादा बढ़ गए थे तो क्या आप हर एक काम अपने गाड़ी से करते थे क्या? छोटी दूरी पे भी जाना है तो भी गाड़ी से जाएँगे। ज़्यादातर अब आप सोचते होंगे कि पेट्रोल का हम कम इस्तेमाल करें, हमारी गाड़ी का कम यूज़ करें ताकि पेट्रोल कम यूज़ होगा, है ना। ऐसे ही प्राइस अगर बढ़ेंगे तो कार पर इफ़ेक्ट पड़ेगा, और अगर कार की बढ़े, कार के प्राइस बढ़ेंगे तो पेट्रोल पर इफ़ेक्ट पड़ेगा। समझ में आया? I hope ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, इसमें समझ में आया होगा। अब यहाँ पे देखिए, प्राइस बढ़ी है, डिमांड डिक्रीज़ करेगी और कार पर भी इफ़ेक्ट आ रहा है। समझ में आया? इसकी भी डिमांड गिर रही है। I hope ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी, इसमें कोई डाउट नहीं रह गया होगा। ये दो टाइप्स हो गए। नेक्स्ट हम बात करते हैं inferior goods and normal goods, ठीक है। Inferior goods and normal goods. Inferior goods आप उन्हें कहते हैं ऐसे गुड्स जो क्या है, जो आप नॉर्मली यानी कि आप बोल सकते हैं चीपेस्ट वे में परचेज करते हैं। अब एक बात बताइए, मुझे जाना है आ, मुझे जाना है कॉलेज, ठीक है। अब मैं चाहती हूँ कि मैं क्या करूँ, मैं अपनी कार से जाऊँ, लेकिन मैं अभी कार अफोर्ड नहीं कर सकती, तो मैं किससे जा रही हूँ, हमारी जो लोकल बस है उससे जा रही हूँ, ठीक है। या मैं अगर मुझे ट्रैवल करना उसके लिए मैं इकोनॉमी क्लास ट्रैवल कर रही हूँ, ठीक है। मुझे आ, मैं बहुत ही जो कम प्राइस के होते नहीं हैं सीरियल्स, हम वो परचेज़ कर रहे हैं। जो लोवेस्ट प्राइस के चीज़ें हैं हम उनको परचेज़ कर रहे हैं, तो ये क्या हो गया, इन्फीरियर गुड्स, ठीक है। इन्फीरियर गुड्स को आप डिनोट कर सकते हैं चीपेस्ट, इन्फीरियर गुड्स को आप डिनोट कर सकते हैं चीपेस्ट में, ठीक है, चीपेस्ट गुड्स, ठीक है, जो सबसे सस्ते होते हैं। अब एक बात बताइए, हमें आ, क्या करना है, मान लीजिए मेरे पास अभी इतने ज़्यादा है नहीं, तो मैं नॉर्मल फ्लायर मैं नॉर्मल लोकल जो पचास या सौ रुपये की चप्पलें आती हैं वो घर में पहन रही हूँ, <clears throat> ठीक है। तो ये क्या हो गया, इन्फीरियर गुड्स है। अब मेरी इनकम बढ़ी, मेरी क्या बढ़ी, मेरी इनकम बढ़ी तो अब हम इन्फीरियर इन्फीरियर गुड्स जो होंगे, इन्फीरियर जो गुड्स होंगे उनकी डिमांड डिक्रीज़ कर जाएगी। क्यों मैम ऐसा क्यों होगा? एक बात बताइए, अभी आपके पास इनकम नहीं थी, ठीक, इनकम नहीं थी तो आप क्या कर रहे थे, सौ या पचास वाली चप्पल पहन रहे थे। अब जब आपकी इनकम बढ़ जाएगी तो क्या आप अभी भी वही सौ पचास वाली पहनेंगे? नहीं, अब तो आप घर में जो स्लीपर्स होते हैं उसके लिए आप कंपनी के चप्पल्स लेंगे, राइट। तो अब जब कंपनी के चप्पल्स लेंगे तो वो आ जाएँगे नॉर्मल गुड्स, वो हो जाएँगे नॉर्मल गुड्स। जब इनकम इंक्रीज़ करती है तो नॉर्मल गुड्स की प्राइस, वो डिमांड बढ़ जाती है और इन्फीरियर गुड्स क्या हो जाते हैं, कम हो जाते हैं। और अगर इनकम डिक्रीज़ करेगी, अगर इनकम डिक्रीज़ करेगी तो इन्फीरियर गुड्स की डिमांड बढ़ जाएगी और नॉर्मल गुड्स की डिमांड डिक्रीज़ हो जाएगी। I hope ये चीज़ें क्लियर हो गई होंगी आपको। नॉर्मल गुड्स वो होते हैं जो हमें चाहिए, जैसे कंपनी के प्रोडक्ट्स हम पसंद करते हैं, they are the normal goods. एक बात बताइए, सबसे अच्छा एग्जाम्पल हम कैसे दें? आपने देखा होगा चॉकलेट्स जो होती हैं, जैसे आ, मंच, मंच एक चॉकलेट आती है, पाँच रुपए की होती है। एक मंच आती है फाइव रुपीज़ की और सेम रैपर, सिर्फ नाम में थोड़ा चेंज कर दें, एम, रुकिए एक minute, A N C H Munch कर दें, और ये हमें कितने की मिल रही है? ये हमें मिल रही है दो रुपये में, ठीक है। तो ये क्या हुआ, ये हो गया इसका, ये ये जो है ये इन्फीरियर गुड्स है। कैसा गुड है, रुकिए एक मिनट, ये क्या है आपका, ब्लैक ले लें तो बेहतर रहेगा। इन्फीरियर गुड है, ये कैसा गुड है आपका, इन्फीरियर गुड है। और जो मंच है वो क्या हो गई आपकी, नॉर्मल गुड है। आपने शॉप्स पे देखा होगा जो बहुत छोटी शॉप्स होती हैं वहाँ पे आपको ये वाली मिले ना मिले, लेकिन ये वाली ज़रूर मिलेंगी आपको, ठीक है। दो रुपए की जो मिलती है, हम कहते हैं अरे दो रुपए वाली भी आती है, लेकिन वो कंपनी, लोकल कंपनी होती है, ठीक है। और ये जो होती है कंपनी की होती है। तो normal goods are company goods and inferior goods are local company goods, ठीक है। जो लोकल कंपनी के प्रोडक्ट्स होते हैं उसे आप इन्फीरियर गुड्स कहेंगे, और जो कंपनी के प्रोडक्ट्स होते हैं उन्हें आप क्या कहते हैं, नॉर्मल गुड्स कहते हैं। I hope ये टॉपिक भी क्लियर हो गया होगा आपको। नेक्स्ट आगे बढ़ते हैं।
अब देखिए डिमांड एंड शेड्यूल और कर्व ये हम लोगों ने पहले डिस्कस कर रखा था, लेकिन फिर भी इससे रिलेटेड हमें टॉपिक एक्सप्लेन करना है, इसलिए हम इसको बता रहे हैं। हम लोगों ने ये लॉ पहले ही पढ़ रखा था कि अगर प्राइस इंक्रीज करेगी, डिमांड का लॉ क्या था, प्राइस इंक्रीज करेगी तो डिमांड क्या हो जाएगी, डिक्रीज करेगी। और अगर प्राइस डिक्रीज कर रही है तो डिमांड क्या करेगी, इंक्रीज करेगी। यही ना पढ़ा था। तो अब देखिए यहाँ पे देखिए फर्स्ट वाले सेक्शन पे एक प्राइस, एक रुपये की प्राइस है तो सौ रुपये की यूनिट है। अब जब दो रुपये की प्राइस हो गई तो अस्सी हो गया, तीन रुपये की प्राइस हो गई तो साठ यूनिट्स मांगी जा रही हैं, चार यूनिट है तो चालीस और पाँच रुपये कर दिए तो बीस। तो यहाँ पे आपने एक चीज़ नोटी देखी, नोटिस करी कि प्राइस क्या कर रही है, इंक्रीज़ कर रही है और डिमांड क्या कर रही है, डिक्रीज़ कर रही है। ठीक है, यहाँ पे भी आप देख रहे होंगे, यहाँ पे भी देखेंगे प्राइस क्या है, प्राइस जब यहाँ पर थी तो डिमांड क्वांटिटी इतनी ली जा रही थी, तो क्वांटिटी इतनी ली जा रही थी। अब जब प्राइस यहाँ आ गई है तो अब यानी कि प्राइस कम हो गई, प्राइस कम हुई तो अब क्वांटिटी डिमांड बढ़ गई। I hope ये चीज़ें क्लियर हो गई होगी। जब हम किसी टेबल में मेंशन करते हैं उसे डिमांड शेड्यूल कर कहते हैं, और जब हम ग्राफ में बताते तो डिमांड कर्व हो जाता है। डिमांड कर्व हमेशा हमारा डाउनवर्ड स्लोप होता है। नेक्स्ट टॉपिक पर बढ़ते हैं, types of changes in demand. हमारी डिमांड में चेंजेस भी होते हैं, अलग-अलग टाइप होते हैं। दो टाइप्स के ऐसे चेंजेस होते हैं। टाइप वन में आप चेंज इन क्वांटिटी पढ़ेंगे और टाइप टू में हम लोग चेंज इन डिमांड पढ़ेंगे। ठीक है, तो चलिए सबसे पहला वाला टाइप पहले देखते हैं। टाइप वन जो होता है चेंज इन क्वांटिटी डिमांडेड, वो ये बताता है कि आपकी डिमांड में चेंज आ रहा है। किसमें चेंज आ रहा है? आपकी डिमांड में चेंज आ रहा है। अब ये देखिए यहाँ पे ए है और ये बी है। ठीक है, बस समझिएगा ध्यान से बात को। Demand change due to change in price of the commodity alone the factor remains constant. यहाँ पे बहुत ध्यान देने वाली चीज़ है कि अगर चेंजेस आ रहे हैं, डिमांड में चेंजेस आ रहे हैं, किसकी वजह से? प्राइस ऑफ द कमोडिटी की वजह से आ रहे हैं, केवल अलोन, यानी कि केवल सिर्फ प्राइस की वजह से चेंजेस आ रहे हैं और बाकी फैक्टर्स क्या हैं, कांस्टेंट हैं, तो वो क्या होंगे, एक्सपेंशन होगा या कॉन्ट्रैक्शन होगा। ठीक है, एक्सपेंशन का मतलब होता है मोर डिमांड। एक्सपेंशन का मतलब होता है more demand at a lower price. ज़्यादा डिमांड होना, कम प्राइस में ज़्यादा डिमांड करना, उसे आप क्या कहेंगे? एक्सपेंशन। कॉन्ट्रैक्शन मतलब कम डिमांड हो रही है, ज़्यादा प्राइस है, ठीक है। यानी कि अगर आपका, अगर बात बोले, अगर प्राइस इंक्रीज कर गई है और डिमांड डिक्रीज कर रही है, that is called, that is called contraction, that is called contraction. और अगर प्राइस डिक्रीज कर रही है और डिमांड इंक्रीज कर रही है, then that is called expansion. I hope ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। अब इसको ग्राफ के ज़रिए ज़रा समझते हैं तो आपको और ज़्यादा क्लैरिटी आ जाएगी। पहली चीज़ आपने देखा यहाँ पे प्राइस है, एग्जाम्पल वो क्वांटिटी और उसके साथ लेके चलते हैं। ये प्राइस मान लो दस रुपये थी, ठीक है। पहले प्राइस दस रुपये थी तो लोग कितने ले रहे थे? सौ प्रोडक्ट्स ले रहे थे। दस रुपये की प्राइस थी तो लोग की क्वांटिटी डिमांड कितनी थी? सौ रुपये थी। अब प्राइस हमने कम कर दी, आठ रुपये कर दी, तो अब लोगों की डिमांड बढ़ गई एक सौ पचास। तो हम जब यहाँ पे आपने देखा, हम जब ए सेक्शन से बी सेक्शंस पर आए, कहाँ से? हम ए से जब बी पर आए हैं, नीचे साइड आए हैं ना, तो ये क्या हुआ है? एक्सपेंशन हुआ है। ये क्या, सॉरी, हाँ, ये क्या होगा आपका? एक्सपेंशन हुआ है। एक्सपेंशन, एक्सपेंशन क्यों हुआ? क्योंकि आपकी जो डिमांड है वो बढ़ गई है, एक्सपैंड कर गई है, ठीक है। डिमांड क्या कर गई है? एक्सपैंड कर गई है, इसलिए इसे आप एक्सपेंशन कहेंगे। लेकिन अगर हम यहाँ पे बात कहें कि प्राइस पहले कितनी थी, हम अगर बात करें यहाँ पे प्राइस पहले ट-, दस रुपये थी, अब पंद्रह रुपये हो गए। दस रुपये पे हम एक सौ पचास ले रहे थे और अब पंद्रह हो गई तो अब हम सौ ले रहे हैं। यानी कि हम क्या कर रहे हैं, हम बी वाले सेक्शन से अब ऊपर जा रहे हैं, ए वाले सेक्शन पर आ रहे हैं। तो इसे आप क्या कहेंगे, आपकी जो डिमांड है वो क्या हो रही है, कम हो रही है। इसका मतलब कॉन्ट्रैक्शन हो रहा है। क्या हो रहा है? कॉन्ट्रैक्शन। I hope ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई डाउट नहीं होगा। बस, और एक चीज़ और आपने नोटिस करी होगी कि जो भी मूवमेंट हो रहा है, जो भी मूवमेंट हो रहा है डिमांड के ऊपर ही, डिमांड कर्व के ऊपर ही हो रहा है, यानी कि डिमांड कर्व के ऊपर ही हो रहा है, या तो पॉइंट आगे जा रहा है या पीछे आ रहा है, ठीक है। जब डिमांड कर्व के ऊपर मूवमेंट होता है तब हम कहते हैं चेंज इन क्वांटिटी डिमांड हो रहा है, डिमांड में बदलाव आ रहे हैं, ठीक है, डिमांड में बदलाव आ रहे हैं। लेकिन जब प्राइस भी बदल रही है और डिमांड भी बदल रही है तब होगा कि आपकी डिमांड आगे जा रही है या पीछे आ रही है, यानी कि आपका जो कर्व है वो पूरी तरीके से शिफ्ट हो जाएगा, ठीक है। तो चलिए इसको देख लेते हैं।
Second type change in demand. Quantity demand में आप कर्व के ऊपर या नीचे आते जाते रहेंगे, लेकिन अगर डिमांड चेंज हो रही है तो कर्व ही पूरी तरीके से शिफ्ट हो जाएगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख रहे हैं डी वन से आप, डी से डी वन की तरफ आप बढ़ गए, ये क्या हो गया, आपका चेंज इन डिमांड हो गया है। अब देखिए change in demand, demand changes due to change in factors. अगर फैक्टर में चेंजेस आ रहे हैं, किसमें आ रहे हैं, फैक्टर्स जो हम लोगों ने पढ़े थे, इनकम की वजह से चेंज हो गई डिमांड, ठीक है, या फैशन की वजह से डिमांड बदल गया, ठीक है। अगर फैक्टर्स की वजह से आपके डिमांड में चेंजेस आ रहे हैं तो उसे आप कहेंगे चेंज इन डिमांड हुआ है। और अगर प्राइस की वजह से डिमांड में चेंज आ रहा है तो उसे आप क्वांटिटी डिमांड कहेंगे कि प्राइस की वजह से क्वांटिटी में सिर्फ चेंजेस आ रहे हैं, क्वांटिटी की डिमांड कम हो गई है बस। और ये दो तरीके के होते हैं, पहला होता है इंक्रीज इन डिमांड, दूसरा होता है डिक्रीज इन डिमांड। अगर ज़्यादा डिमांड करी जा रही है किसी फैक्टर के बदलाव से, उसे आप इंक्रीज इन डिमांड कहेंगे। एग्जाम्पल से समझते हैं, जैसे कि मान लीजिए मेरी इनकम, ठीक है, रुकिए थोड़ा डार्कर कलर ले लें। जैसे कि मेरी इनकम कितनी है, थाउजेंड रुपीज़ पर मंथ है। पर मंथ क्या, मान लीजिए थाउजेंड रुपीज़ पर डे है, ठीक है, एक दिन का हज़ार रुपये कमा रहे हैं, ठीक। तो मेरी इनकम हज़ार रुपये है, तो मैं कितने प्रोडक्ट्स, मैं क्या कर रही थी, मैं जब पिज़्ज़ा लेती थी, ठीक है, पिज़्ज़ा खा, पिज़्ज़ा खाती थी, वो कितना खाती थी, पिज़्ज़ा क्या बर्गर लेती थी, ठीक है, फिर से लिख देते हैं। जैसे मेरी जो इनकम है वो कितनी है, हज़ार है, तो मैं वीक में कितनी बार पिज़्ज़ा खाती थी, वो बर्गर, मैं बर्गर लेती थी, फिफ्टी का पड़ता था और बर्गर दो लेती थी, ठीक है। लेकिन अब मेरी जो इनकम है वो कितनी हो गई है, पर डे की टू थाउजेंड हो गई है। कितनी हो गई है, दो हज़ार हो गई है। तो अब मैं बर्गर की जगह क्या खा रही हूँ, बर्गर की जगह क्या खा रही हूँ, मैं खा रही हूँ पिज़्ज़ा। क्या खा रही हूँ, पिज़्ज़ा, या बर्गर ही खा रही हूँ, इसी को बता देते हैं, बर्गर ही खा रही हूँ। पहले मैं एक खा रही थी, ठीक, कितना खा रही थी, दो खा रही थी। अब मैं बर्गर वीक में कितनी बार खा सकती हूँ, चार बार खा सकती हूँ, ठीक है। तो आपने एक चीज़ नोटिस करी कि आपकी इनकम बढ़ी, आपकी डिमांड भी बढ़ी, ठीक है। इनकम की वजह से आपकी डिमांड में भी चेंजेस आए हैं, तो ये क्या हो गया, आपका चेंज इन अदर फैक्टर हो गया। दूसरा ही फैक्टर तो है ये इनकम, दूसरे फैक्टर की वजह से आपकी डिमांड पर असर पड़ा, तब ऐसी वक्त पे आपकी जो डिमांड होगी वो क्या हो जाएगी, शिफ्ट कर जाएगी। अब अगर मान लीजिए दूसरे के फैक्टर की वजह से आपकी डिमांड बढ़ रही है, क्या हो रही है, डिमांड बढ़ रही है, तो आपकी जो डिमांड का क-, वो कर्व होगी वो क्या हो जाएगी, अपवर्ड शिफ्ट हो जाएगी। अपवर्ड शिफ्ट करना यानी कि प्राइस कांस्टेंट है, प्राइस में चेंजेस नहीं आई थी, हमने हमने प्राइस का कहीं पे भी जिक्र नहीं किया था। इनकम क्या हुआ था, हमारी जो इनकम थी वो बढ़ी थी और हमारी जो डिमांड थी वो बढ़ी थी। तो इनकम की वजह से डिमांड बढ़ गई, प्राइस कांस्टेंट है, प्राइस कांस्टेंट है, प्राइस कितना है, प्राइस पचास रुपये का था वो पचास ही है, लेकिन पहले हम दो लेते थे अब हम चार ले रहे हैं, पहले हम दो लेते थे अब हम चार ले ले, ले रहे हैं। तो इसमें क्या हुआ, इसमें दूसरे फैक्टर की वजह से किसी एक फैक्टर के ऊपर यहाँ पर, अ, चेंजेस आ रहा है, यानी कि आपकी डिमांड बढ़ जाएगी। तो पहले पचास हम यहाँ पे लेते थे, अब बढ़ गए, तो ये क्या हो गया, हमारी डिमांड का लाइन जो है वो क्या हो गई, आगे की तरफ शिफ्ट कर गई। अगर इसी का अपोजिट होता, अगर हम कम कर देते, दो की बजाय हम अगर एक कर देते डिमांड, ठीक है, तो ये क्या हो जाता, पीछे शिफ्ट हो जाता, तो आपकी डिमांड की लाइन अब इधर बन जाती। समझ में आया? I hope ये चीज़ क्लियर हो गई होगी। एक बार फिर से हम आपको पीछे साइड का दिखा दे रहे हैं। यहाँ पे देखिए, यहाँ पे हमने क्या देखा, यहाँ पे आपने एक चीज़ नोटिस करी होगी, यहाँ पे आपका जो भी चेंजेस हो रहा है उसमें प्राइस में, सॉरी, इसमें प्राइस में चेंज हो रहा है और क्वांटिटी डिमांड में चेंज हो रहा है, दोनों में चेंजेस आ रहे हैं। तो आप ऊपर जा रही हैं या तो नीचे आ रहे हैं, ये चीज़ें आ रही हैं। लेकिन, लेकिन यहाँ पे क्या हो रहा है, यहाँ पे केवल एक ही फैक्टर में चेंज आया है, ठीक है। जब एक ही फैक्टर में चेंज आएगा तो आपकी डिमांड या तो ऊपर बढ़ेगी या तो नीचे बढ़ेगी, यानी कि शिफ्ट कर जाएगी, या तो अपवर्ड शिफ्ट होगी या तो नीचे शिफ्ट होगी। अगर अपवर्ड शिफ्ट कर रही है इसका मतलब आपकी डिमांड इंक्रीज कर गई है, और अगर डाउनवर्ड शिफ्ट हो रही है इसका मतलब आपकी डिमांड डिक्रीज कर गई है। I hope आपको ये टॉपिक क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई डाउट नहीं होगा। अगर कोई भी डाउट है तो कमेंट सेक्शन में ज़रूर मेंशन करिएगा। मिलेंगे। अब बढ़ते हैं हम हमारे नेक्स्ट टॉपिक के ऊपर, जिसका मतलब है cause and increasing, causes of increasing and decreasing. Causes of increasing and decreasing का मतलब क्या होता है, ये देखिए, Causes of increasing in demand, किस कारण की वजह से आपकी डिमांड इंक्रीज करती है? या तो इनकम बढ़ गई तब इंक्रीज करेगी, या तो आपका, आपका फेवरेबल चेंज हो गया है, या आपका टेस्ट बदल गया है, ठीक है, या आपकी प्रेफरेंस बदल गई है, तब आपकी डिमांड इंक्रीज करेगी या डिक्रीज करेगी। या rise in price of substitute goods, आपके जो सब्सटीट्यूट गुड्स हैं जो हमने बताया था उसमें प्राइस बढ़ गए हैं, इस वजह से आप दूसरे पे शिफ्ट हो गए, ठीक है, इस वजह से भी क्या हो सकता है, आपकी डिमांड इंक्रीज या इंक्रीज कर सकती है। या आपकी जो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स है उसकी प्राइस फॉल कर गई है, तब आपकी डिमांड क्या कर सकती है, इंक्रीज कर सकती है। Increase in income cause increase in demand for normal goods. यहाँ ध्यान रखिएगा, अगर आपकी इनकम बढ़ती है, ठीक है, तो आपकी जो डिमांड है वो क्या, अगर इनकम बढ़ेगी, इनकम बढ़ती है तो आपकी जो नॉर्मल गुड्स हैं उसकी डिमांड बढ़ जाएगी, समझी? ओके। डिक्रीज़ क्यों होता है? डिक्रीज़ होने का रीज़न ये है, या तो इन, इनकम डिक्रीज़ कर गई है इस वजह से ऐसा हो रहा है, या तो आपकी अनफेवरेबल टेस्ट हो गया है, आपको आपका टेस्ट ही बदल गया या आपका प्रेफरेंस बदल गया है, इस वजह से आप उसकी डिमांड कम हो गई है, ठीक। या तो आपका जो सब्सटीट्यूट गुड है उसकी प्राइस बढ़ गई है, या तो आपकी जो कॉम्प्लीमेंट्री गुड्स है उसकी प्राइस बढ़ गई है, ठीक है। अगर आपकी इनकम, अगर आपकी कहाँ गया, अगर आपकी इनकम, इनकम डिक्रीज़ करती है तो आपके नॉर्मल गुड्स की डिमांड भी डिक्रीज़ करेगी, ठीक है। आई होप ये टॉपिक आपको क्लियर हो गया होगा, इसमें कोई डाउट नहीं रहा होगा। यहाँ तक हम लोगों ने आज के इस लेक्चर में कवर किया है। हम इसके नेक्स्ट लेक्चर में इसके आगे के टॉपिक्स को कवर करेंगे। Till then keep learning with Believe eLearning. Stay safe, stay happy and be energetic. Thank you.